लेबर कार्ड और ई श्रम कार्ड में क्या फ़ायदा है। बहुत से दोस्तों ऐसे लोग हैं जो ये समझ रहे हैं कि लेबर कार्ड और ई श्रम कार्ड दोनों एक ही कार्ड हैं और दोनों कार्डों के एक ही बेनिफिट्स हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो लेबर कार्ड है वो अलग है और ई श्रम कार्ड अलग है और दोनों ही कार्ड्स के आपको अलग अलग बेनिफिट्स दिए जाते हैं। सो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि लेबर कार्ड के आपको कौन कौन से फ़ायदे मिलते हैं, ई श्रम कार्ड के आपको कौन कौन से फ़ायदे मिलते हैं और इन दोनों को बनवाने का क्या प्रोसेस है और आपको कितनी योजनाओं का लाभ दिया जाता है दोनों कार्ड में और कौन सा कार्ड इन दोनों में बेहतर है। बहुत से लोग दोस्तों सोच रहे हैं कि लेबर कार्ड ज़्यादा बेहतर है और बहुत से लोग ऐसे हैं जो ये सोच रहे हैं कि ई श्रम कार्ड ज़्यादा बेहतर है। तो दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको ये भी बता दूंगा कि इन दोनों कार्ड्स में से आपको कौन सा कार्ड बनवाना चाहिए और कौन से कार्ड में ज़्यादा बेनिफिट्स यानी कि फ़ायदे मिलने वाले हैं। और बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो लोग ये सोच रहे हैं कि जिनका लेबर कार्ड बना हुआ है क्या वो लोग भी ई श्रम कार्ड बनवा सकते हैं या फिर नहीं बनवा सकते हैं। तो आपको बता दूं अगर आपका भी लेबर कार्ड बना है तो आप ई श्रम कार्ड बनवा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है और आप लोग लेबर कार्ड की योजनाओं का भी फायदा ले सकते हैं, साथ ही ई श्रम कार्ड की योजनाओं का भी फायदा ले सकते हैं। यानी कि अगर आप लोग दोनों कार्ड्स बनवा लेते हैं तो दोनों ही कार्ड्स की योजनाओं का अलग अलग आप लोग बेनिफिट्स ले सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग चाहो तो कमेंट करके बता सकते हो कि आपका कौन सा कार्ड बना हुआ है, ई श्रम कार्ड बना है या फिर लेबर कार्ड बना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर बात ये कर लेते हैं कि लेबर कार्ड आपको किस प्रकार से बनवाना है और ई श्रम कार्ड आपको किस तरह से बनवाना है। तो दोस्तों अगर आप लोग लेबर कार्ड बनवाना चाहते हैं तो लेबर कार्ड आप लोग ऑनलाइन ही बनवा सकते हैं, ई श्रम कार्ड भी आप लोग ऑनलाइन ही बनवा सकते हैं। लेकिन लेबर कार्ड बनवाने के लिए अलग प्रोसेस है, ई श्रम कार्ड ऑनलाइन बनाने का अलग प्रोसेस है और दोनों की ही अलग अलग वेबसाइट है। अगर आप लोग लेबर कार्ड बनाना चाहते हैं या फिर ई श्रम कार्ड बनाना चाहते हैं घर बैठे ही ऑनलाइन, तो मैं ऑलरेडी दोनों पर ही वीडियो बना चुका हूं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों ही वीडियो का लिंक दे दूंगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि लेबर कार्ड बनवाने के लिए कौन-कौन से दस्तावेज की ज़रूरत पड़ती है और ई श्रम कार्ड बनवाने के लिए हमें कौन-कौन से दस्तावेज की ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहले अगर लेबर कार्ड अगर आप लोग बनवाएंगे तो उसमें आपका आधार कार्ड लगेगा। इसके बाद आपका एक बैंक अकाउंट लगेगा, जिस भी बैंक अकाउंट में आप लोग लेबर कार्ड की किसी भी योजना का पैसा लेना चाहते हैं। इसके बाद आपका एक पासपोर्ट साइज का फ़ोटो लगेगा और इसके बाद आपका एक नियोजन प्रमाण पत्र लगेगा और एक आपका स्वप्रमाणित घोषणा पत्र लगेगा। नियोजन प्रमाण पत्र आप लोग अगर किसी भी ठेकेदार के अंडर में काम कर रहे हैं तो आप लोगों को उसी ठेकेदार से नियोजन प्रमाण पत्र बनवा लेना है। नियोजन प्रमाण पत्र आपको कुछ इस तरह से दिखेगा, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं चौथे डॉक्यूमेंट के बारे में, वो है आपका स्वप्रमाणित घोषणा पत्र। और स्वप्रमाणित घोषणा पत्र आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। इसका भी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, अगर आप लोग चाहो तो लेबर कार्ड खुद से ही बना सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि ई श्रम कार्ड बनवाने के लिए आपके पास कौन-कौन से दस्तावेज होने चाहिए। दोस्तों ई श्रम कार्ड बनवाने के लिए आपके पास सिर्फ आधार कार्ड होना चाहिए और आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए, तो आप खुद से ही ई श्रम कार्ड बनवा सकते हैं।
और अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप किसी भी सीएससी सेंटर पर जा करके अपनी फिंगरप्रिंट के माध्यम से भी ई श्रम कार्ड बनवा सकते हैं। और आधार कार्ड के अलावा आपका एक बैंक अकाउंट होना चाहिए और जिस भी बैंक अकाउंट में आप लोग ई श्रम कार्ड की किसी भी योजना का पैसा लेना चाहते हैं, बस आपके पास यही दो डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। बाकी आपका जितना भी डाटा है, यानी कि जैसे कि आपका फ़ोटो हो गया, आपका एड्रेस हो गया और जितनी भी जानकारी है वो आपके आधार कार्ड से ले ली जाती है। और उसके बाद जो भी आपका ई श्रम कार्ड बनता है तो वहाँ पर जिस प्रकार से आपका आधार कार्ड में एक नंबर दिया हुआ रहता है, उसी प्रकार से आपके ई श्रम कार्ड में भी एक नंबर दिया हुआ रहता है और ये आपका होता है यूएएन नंबर। साथ ही आपके आधार कार्ड में एक क्यूआर कोड भी दिया रहता है, तो आपके ई श्रम कार्ड में भी एक क्यूआर कोड दिया हुआ रहता है। इस क्यूआर कोड के माध्यम से ये भी आप पता लगा सकते हैं कि आपका जो ई श्रम कार्ड बना हुआ है ये असली है या फिर नकली है, ये भी दोस्तों उससे पता लगाया जा सकता है। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि ई श्रम कार्ड में कौन-कौन सी योजनाओं का लाभ आपको दिया जाएगा और लेबर कार्ड में आपको कौन-कौन सी योजनाओं का लाभ मिलने वाला है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लेबर कार्ड की योजनाओं के बारे में, इसके बाद हम बात करेंगे ई श्रम कार्ड की योजनाओं के बारे में और उसके बाद दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि इन दोनों कार्ड्स में कौन सा कार्ड आपको बनवाना चाहिए और कौन से कार्ड में आपको ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेगा। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं लेबर कार्ड की योजनाओं के बारे में। लेबर कार्ड में योजनाएं हैं, इसमें काफ़ी ऐसी योजनाएं हैं जो हमेशा चलती रहती हैं और काफ़ी ऐसी भी योजनाएं हैं जो कभी-कभी चलती हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको बता दूं, इसमें की योजना है फ्री साइकिल योजना, इसके बाद यहाँ पर है फ्री सौर सहायता योजना। इसमें दोस्तों आपको सोलर पैनल वगैरह दिए जाते हैं और साथ ही यहाँ पर आपको कुछ बल्ब्स वगैरह दिए जाते हैं जो एलईडी बल्ब होते हैं और इसमें एक टेबल फैन भी आपको दिया जाता है। इस योजना में आपको किस तरह से ऑनलाइन आवेदन करना है, इस पर मैं ऑलरेडी एक डिटेल में वीडियो बना चुका हूं, आप लोग चाहें तो ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं अगर आपका लेबर कार्ड बना हुआ है तो। इसके बाद यहाँ पर जो फ्री साइकिल योजना है, इसके लिए आप लोग ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सकते हैं, इसमें आपको ऑफलाइन आवेदन करना होगा। ऑफलाइन आवेदन किस प्रकार से करना है इसके लिए भी मैं वीडियो बना चुका हूं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा। अगर दोस्तों मैं लेबर कार्ड की सभी योजनाओं के बारे में डिटेल में इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो इसलिए मैं शॉर्ट में बता रहा हूं। और उस योजनाओं का अगर आप लोग लाभ लेना चाहते हैं तो उसके लिए अलग से वीडियो बना दी है, आप लोग उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो अगली योजना है वो है चिकित्सा सुविधा योजना। इसमें दोस्तों आपको तीन हजार रुपये सरकार की तरफ से एक साल में दिए जाते हैं। फिलहाल दोस्तों पिछली बार ये योजना चल रही थी, लेकिन इस साल ये योजना नहीं चल रही है, अभी ये लॉन्च नहीं हुई है। अगर ये योजना चलना स्टार्ट हो जाएगी तो इस पर मैं वीडियो बना दूंगा। इसके बाद दोस्तों जो अगली योजना है वो है आपदा राहत सहायता योजना। इस योजना में आपको तब लाभ मिलता है जैसे कोई भी आपदा आती है, जैसे कि अभी कुछ दिनों पहले कोरोना वायरस आया था तो उस समय लॉकडाउन वगैरह लगा था, तो इस योजना के तहत काफ़ी मजदूर के काफ़ी मजदूरों के अकाउंट में सरकार ने एक एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए थे। तो मतलब कोई भी आपदा आती है तो आपदा से रिलेटेड आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र किया जाता है। इसके बाद दोस्तों अगली योजना है गंभीर बीमारी सहायता योजना। अगर आपका लेबर कार्ड बना है और आपको कोई भी गंभीर बीमारी हो जाती है तो उस बीमारी से भी आपको सरकार की तरफ से पैसा मिलता है, जिससे कि दोस्तों आप लोग उस बीमारी का इलाज करा सकें। इसके बाद दोस्तों है एक योजना संत रविदास शिक्षा सहायता योजना। इसमें अगर आपके बच्चे हैं और वो स्कूल में जाते हैं और शिक्षा हासिल करते हैं तो इसके लिए आपको कुछ पैसे दिए जाते हैं। इसके बाद दोस्तों जो अगली योजना है वो है कन्या विवाह अनुदान योजना। इस योजना के तहत अगर आप एक श्रमिक हैं और आपकी कोई भी ऐसी लड़की है जिसकी एज शादी लायक हो गई है, यानी कि उसकी एज 18 साल से प्लस है, तो आपको इस योजना के तहत लगभग पचपन हज़ार रुपये से लेकर इकसठ हज़ार रुपये तक मिलते हैं। इसमें अगली योजना है शौचालय सहायता योजना। अगर आप एक श्रमिक हैं और आपके घर में शौचालय नहीं बना है या फिर सरकार की तरफ से आपको अभी तक शौचालय नहीं मिला है तो आप इस योजना में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और फ्री शौचालय प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो अगली योजना है वो है मजदूर आवास योजना। इसमें दोस्तों अगर सरकार की तरफ से आपको आवास नहीं मिला है तो आप लोग लेबर कार्ड के जरिए भी आवास योजना के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप लेबर कार्ड के जरिए अगर आवास के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको सिर्फ एक लाख बीस हज़ार रुपया ही मिलेगा। और अगर आप लोग केंद्र सरकार की तरफ से यानी कि बिना श्रमिक कार्ड के अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर आपको ढाई लाख रुपया मिलता है। तो आप चाहें तो इसके थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं। और इसी के साथ यहाँ पर और भी काफ़ी सारी योजनाएं हैं जिनका आप लोग लाभ ले सकते हैं। ज़्यादा मैं विस्तार में नहीं बताने वाला हूँ, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो ये तो हो गई लेबर कार्ड की योजनाएं। और अब हम बात कर लेते हैं कि ई श्रम कार्ड अगर आपका बना है तो आपको कौन-कौन सी योजनाओं का लाभ मिलने वाला है। इसमें कुछ खास योजनाएं ऐड नहीं है लेबर कार्ड के अपेक्षा, इसमें बहुत कम योजनाएं हैं। इसमें दोस्तों अभी सरकार क्या है, जितने भी श्रमिक लोग हैं, मजदूर लोग हैं, उनका डाटाबेस इकट्ठा कर रही है कि कौन सा मजदूर क्या काम करता है। उसके बाद ही दोस्तों सरकार योजनाएं लॉन्च करेगी और सभी जितने भी श्रमिक हैं, जिन लोगों का भी ई श्रम कार्ड बना हुआ है तो उन लोगों के लिए हो सकता है सरकार अलग-अलग योजनाएं भी लॉन्च कर सकती है। क्योंकि दोस्तों जब आप लोग ई श्रम कार्ड बनवाएंगे तो प्रत्येक व्यक्ति जो है अलग-अलग काम डालता है और वहाँ पर जो एनओसी कोड है यानी कि काम की लिस्ट है वो काफ़ी लंबी लिस्ट है। और लेबर कार्ड में क्या है कि काम की जो लिस्ट होती है वो काफ़ी छोटी लिस्ट होती है, उसी में से आपको सिलेक्ट करना होता है। तो ई श्रम कार्ड में ऐसा नहीं है। तो इसमें ई श्रम कार्ड में अभी फ़िलहाल प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना चल रही है। इसमें अगर आप लोग योजना का लाभ लेंगे तो आपका जो है बीमा हो जाएगा। अगर आपकी मृत्यु होती है या फिर दुर्घटना होती है तो आपको गवर्नमेंट की तरफ से दो लाख रुपए का दुर्घटना बीमा दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है कि अभी इसमें कोई भी योजना नहीं चल रही है तो कभी नहीं चलेगी। हो सकता है सरकार आने वाले समय में इस पोर्टल पर योजनाएं ऐड करेगी और उसके बाद आप लोग उसमें ऑनलाइन ही आवेदन भी कर सकते हैं। दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं कि दोनों ही कार्ड में आपको कौन से कार्ड पर ज़्यादा योजनाओं का लाभ मिल रहा है। तो दोस्तों अब आपको बताने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, लेबर कार्ड में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा योजनाओं का आपको लाभ मिल रहा है, बट ई श्रम कार्ड में आपको अभी देखा जाए तो कोई भी ऐसी योजना नहीं है जो कि काम की हो और आपको उसका लाभ इस समय मिल रहा हो। और बात करूं कि आपको कौन सा कार्ड बनवाना चाहिए, लेबर कार्ड बनवाना चाहिए या फिर ई श्रम कार्ड बनवाना चाहिए, तो अगर आप लोग एक मजदूर हैं, एक श्रमिक हैं, तो आप लोग दोनों ही कार्ड बनवा सकते हैं। अगर आपका लेबर कार्ड बना हुआ है तो आप ई श्रम कार्ड भी बनवा सकते हैं, और अगर आप लोगों का अभी तक कोई भी कार्ड नहीं बना है और आप एक मजदूर हैं तो आप लोगों को करना क्या है, दोनों ही कार्ड बनवा लेने हैं। जिस भी कार्ड में कोई भी योजना निकले तो उसके लिए आपको अप्लाई कर देना है और उस योजना का लाभ ले लेना है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से या फिर श्रम विभाग की तरफ से कोई भी ऐसा रूल नहीं आया है जिसमें यह बताया गया हो कि आप एक ही कार्ड बनवा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको अब क्लियर हो चुका होगा, अच्छी तरह से पता चल चुका होगा कि लेबर कार्ड और ई श्रम कार्ड में क्या डिफरेंट है, क्या अंतर है और आपको कौन सा कार्ड बनवाना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। बट लेबर कार्ड और ई श्रम कार्ड से रिलेटेड अगर आपके मन में कोई भी सवालात हैं, कोई भी क्वेश्चंस हैं, तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। मैं आपके कमेंट्स का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा और भी मजदूर भाइयों में शेयर करें ताकि उन लोगों को भी लेबर कार्ड और ई श्रम कार्ड के बारे में अंतर पता चल सके और दोनों ही कार्ड की योजनाओं का लाभ उन लोगों को मिल सके। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही और मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। और वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।